नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका rg smart class में। और आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वायुमंडल की परतों के बारे में। तो वायुमंडल की अगर हम लोग परतों के बारे में बात करें तो वायुमंडल की जो है वो पांच परतें होती हैं। इसमें जो सबसे ऊपरी परत है उसको हम लोग बोलते हैं बाह्यमंडल, फिर उसके बाद में आता है आयन मंडल, फिर उसके बाद में होता है मध्यमंडल, फिर है समताप मंडल और उसके बाद में है क्षोभ मंडल। तो अक्सर हमें कंफ्यूजन हो जाता है इनका क्रम जो है उसको याद रखने में। तो आज मैं आपको एक ट्रिक बताता हूं, उस ट्रिक के माध्यम से आप इनका जो ये क्रम है ये बहुत ही आसानी से याद कर सकते हैं। तो ट्रिक क्या है मैं आपको बता देता हूं। तो आपको एक छोटी सी लाइन याद रखनी है, आपको याद रखना है छोड़ सबको मैं आया बाहर। ठीक है, ये एक छोटी सी ट्रिक है जो आपको याद रखनी है, छोड़ सबको मैं आया बाहर। और इससे जो ये वायुमंडल की परतों का क्रम है ये आप याद कर सकते हैं। तो अगर हम लोग धरातल से बात करें तो हमारा जो धरातल है वो यहाँ पर होगा और धरातल के सबसे जो नज़दीक की परत है वो है क्षोभ मंडल। तो इसको कैसे याद करेंगे, देखो छोड़, तो छोड़ यहाँ से छो, छा से क्या हो गया क्षोभ मंडल। ठीक है, उसके बाद में है सबको, तो सबको से क्या हो गया समताप मंडल, सा से क्या हो गया समताप मंडल। ठीक है, जैसे छा से क्षोभ मंडल ऐसे ही सा से समताप मंडल। फिर मैं, मैं से क्या हो जाएगा, मैं से हो जाएगा मध्य मंडल। उसके बाद में आया, आया से क्या हो जाएगा आयन मंडल। फिर उसके बाद में है बाहर, तो बाहर से हो जाएगा बाह्य मंडल। तो छोड़ सबको मैं आया बाहर, इस ट्रिक से जो है आप वायुमंडल की परतों का क्रम जो है वो याद कर सकते हैं। तो धरातल की सबसे नजदीकी परत क्षोभ मंडल, फिर उसके बाद में समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल और उसके बाद में बाह्य मंडल। यहाँ पे इंग्लिश में नाम लिखे हुए हैं। क्षोभ मंडल को बोलते हैं ट्रोपोस्फेयर, समताप मंडल को बोलते हैं स्ट्रेटोस्फेयर, मध्य मंडल को बोलते हैं मेसोस्फेयर, आयन मंडल को बोलते हैं थर्मोस्फेयर या फिर इसको आयनोस्फेयर भी बोलते हैं, ध्यान रखेंगे इसको जो है आयनोस्फेयर भी बोला जाता है। उसके बाद में बाह्य मंडल को बोलते हैं एक्सोस्फेयर। आइए इनके बारे में थोड़ा सा डिटेल हम लोग देख लेते हैं। तो अगर हम लोग बात करें क्षोभ मंडल की, तो क्षोभ मंडल की जो ऊंचाई है वो है जीरो से लेके सोलह किलोमीटर तक। अगर हम लोग धरातल से बात करें तो जीरो किलोमीटर से लेकर सोलह किलोमीटर की ऊंचाई तक आपको क्षोभ मंडल का विस्तार देखने को मिलता है और ये हमारी पृथ्वी की सबसे नजदीकी परत है। ठीक है, जैसे जैसे क्षोभ मंडल में ऊंचाई बढ़ेगी वैसे वैसे आपको तापमान में जो है वो कमी देखने को मिलेगी। क्षोभ मंडल में ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ जो तापमान है उसमें क्या होती है, कमी होती है। कमी किस जो है रेशियो में होती है मैं आपको बता देता हूं। हर एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर जो तापमान है वो एक डिग्री सेल्सियस जो है वो कम हो जाता है। ठीक है, हर एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर तापमान में एक डिग्री सेल्सियस की कमी देखने को मिलती है। और अगर हम लोग हर एक किलोमीटर की बात करें तो एक किलोमीटर की ऊंचाई पर तापमान में छह दशमलव चार डिग्री सेल्सियस की जो कमी है वो देखने को मिलती है। तो इंपॉर्टेंट फैक्ट है, याद रखिएगा इसको।
आगे बढ़ते हैं। ये वायुमंडल की सबसे घनी परत है, क्योंकि देखो जितनी भी भारी गैसेस होती हैं वो ग्रेविटी के कारण जो है वो नीचे जो है धरातल के नज़दीक पाई जाती हैं। तो धरातल के जो सबसे नज़दीक की परत है क्षोभ मंडल, तो ग्रेविटी के कारण यहाँ पर गैसों का घनत्व सबसे अधिक है, तो इस वजह से ये हमारे वायुमंडल की सबसे घनी परत भी कहलाती है। इसके अलावा जो मौसम संबंधी घटनाएँ हैं जैसे कि धूल, आंधी, तूफान, बारिश, कोहरा, ओले गिरना, ये सभी जो घटनाएँ हैं ये भी आपके क्षोभ मंडल में ही संपन्न होती हैं। और क्षोभ मंडल को हम लोग अधोमंडल और संवहन मंडल इन नामों से भी जानते हैं। बढ़ते हैं अगले मंडल की तरफ। वायुमंडल की जो अगली परत है वो है समताप मंडल, और समताप मंडल जो है ये पाया जाता है लगभग 16 किलोमीटर से लेकर 40 किलोमीटर की ऊंचाई तक। और समताप मंडल जो है यहाँ पर मौसम एकदम क्या रहता है, साफ रहता है। इसके अलावा यहाँ पर ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ तापमान में कमी देखने को नहीं मिलती है। यहाँ पर जो तापमान है वो स्थिर रहता है, इसी वजह से इसका नाम है समताप। सम का मतलब बराबर, ताप से लि-, ताप लिया गया है तापमान से, तो यहाँ पे तापमान में आपको परिवर्तन देखने को नहीं मिलेगा। और इसके अलावा चूंकि यहाँ पर मौसम एकदम साफ रहता है, इस वजह से ये परत वायुयान उड़ाने के लिए आदर्श है। तो जो एरोप्लेन वगैरह हैं वो कहाँ पर उड़ाए जाते हैं, समताप मंडल में उड़ाए जाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि समताप मंडल के निचले भाग में ओजोन परत पाई जाती है जो कि पराबैंगनी किरणों को पृथ्वी पर पहुंचने से रोकती है। ओजोन परत की अगर मोटाई की बात करें तो ओजोन परत की जो मोटाई है उसकी जो है मापने की इकाई जो है वो है डॉप्सन। तो ओजोन परत की जो मोटाई मापने की इकाई है वो डॉप्सन कहलाती है, याद रखेंगे इसको। इसके अलावा हाँ, समताप मंडल के निचले भाग में मूलाभ मेघ पाए जाते हैं, जिनको बोलते हैं पर्ल ऑफ मदर क्लाउड। आपने देखा होगा बहुत सारे प्लेन के अगर वीडियोस, तो प्लेन से नीचे एक बादलों की चादर जैसी दिखाई देती है देखने पर, तो वही जो बादलों की चादर जैसी दिखाई देती है प्लेन की खिड़की से, प्लेन के विंडो से, उसी को मूलाभ मेघ कहा जाता है। तो ये समताप मंडल के निचले भाग में पाए जाते हैं, जो सफ़ेद बादलों की चादर जैसे लगते हैं देखने में। इसके अलावा जो समताप मंडल है, जैसे कि मैंने बताया कि आपको यहाँ पर ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ जो तापमान है वो क्या रहेगा, स्थिर रहेगा। बढ़ते हैं अगली परत की तरफ। अगली परत है मध्य मंडल। मध्य मंडल जो है इसकी जो ऊंचाई है वो है 40 किलोमीटर से लेकर 80 किलोमीटर तक। तो 40 किलोमीटर से लेकर 80 किलोमीटर तक मध्य मंडल का विस्तार है। मध्य मंडल में ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ तापमान में कमी होती है और ये हमारे वायुमंडल की सबसे ठंडी परत है। माइनस हंड्रेड डिग्री सेल्सियस तक तापमान हो जाता है मध्य मंडल में। और एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि जो उल्का पिंड होते हैं, जो मेट्रॉयड होते हैं, वो मध्य मंडल में ही जल के नष्ट होते हैं। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है कि उल्का पिंड जो होते हैं वायुमंडल की किस परत में जलकर नष्ट होते हैं, तो आप याद रखेंगे कि जो वायुमंडल की सबसे ठंडी परत है मध्यमंडल, यहीं पर आते आते उल्का पिंड जो है वो जल के क्या हो जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं। तो यहाँ पर उल्का पिंड जल के ठंडे हो जाते हैं, इस तरीके से आप याद कर सकते हो इसको।
आगे बढ़ते हैं, अगली परत है आयन मंडल, और आयन मंडल का जो विस्तार है वो है 80 किलोमीटर से लेकर 640 किलोमीटर तक। ये क्लास भी जो आप देख रहे हो तो इसमें भी कहीं ना कहीं आयन मंडल जो है वो आपकी हेल्प कर रहा है, क्योंकि आयन मंडल जो है ये संचार के लिए आवश्यक परत है। और यहाँ पर ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ तापमान में आपको क्या देखने को मिलेगी, वृद्धि देखने को मिलेगी। यहाँ पर ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ तापमान तेजी से बढ़ता है आयन मंडल में, और यहाँ पर विद्युत आवेशित पाए जाते हैं आयन, जिनकी वजह से संचार क्या हो पाता है, संभव हो पाता है। इसके अलावा जो रेडियो तरंगे हैं वो इसी परत से जो है पृथ्वी पर परावर्तित होती हैं। आपने जो डी टू एच वगैरह देखा होगा तो डी टू एच वगैरह को जो सिग्नल मिलते हैं तो वो सिग्नल इसको कहाँ से मिलते हैं, आयन मंडल से ही मिलते हैं। वायुमंडल की जो ये परत है ये संचार में सहायता करती है, ये संचार में सहायक परत है, याद रखिएगा इसको। आपकी अगली जो परत है उसको बोलते हैं बाह्यमंडल। बाह्यमंडल जो है ये 600 किलोमीटर की ऊंचाई से चालू होता है और इसकी आखिरी सीमा जो है वो निश्चित नहीं है, क्योंकि बाह्यमंडल के बाद ही अंतरिक्ष का विस्तार शुरू हो जाता है। तो बाह्यमंडल की शुरुआत होती है 640 किलोमीटर से और इसकी अंतिम सीमा का निर्धारण नहीं है, और वायुमंडल के बाद ही अंतरिक्ष का महाविस्तार जो है वो शुरू होता है। और ये हमारे वायुमंडल की सबसे बाहरी परत है, तो इसके नाम से ही आप गैस कर सकते हो बाह्यमंडल हमारे वायुमंडल की सबसे बाहरी जो है वो परत है, और इसके बाद ही अंतरिक्ष का जो विस्तार है वो शुरू होता है। यहाँ पर हल्की गैसों का विस्तार है। जैसे कि आ, क्लास की शुरुआत में मैंने आपको बताया कि जो भारी गैसेस होती हैं वो ग्रेविटी के कारण पाई जाती हैं धरती की नज़दीकी परत में, क्षोभ मंडल में, और जितनी हल्की गैसेस हैं वो पाई जाती हैं सबसे बाहरी परत में, बाह्यमंडल में। हाइड्रोजन और हीलियम ये जो है प्रमुख हल्की गैसेस हैं, आपको पता होगा। तो हाइड्रोजन और हीलियम गैसों का विस्तार आपको देखने को मिलेगा कहाँ पर, बाह्यमंडल में। याद रखेंगे बाह्यमंडल में हाइड्रोजन और हीलियम गैसों का विस्तार है। ये वही दो गैसेस हैं जिनका विस्तार सूर्य में भी है। अगर सन की बात करें, सूर्य की बात करें, तो सूर्य में कौन सी दो प्रमुख गैसों का विस्तार है, तो याद रखेंगे सूर्य में भी हाइड्रोजन और हीलियम गैसेस पाई जाती हैं, इनसे मिलकर ही सूर्य का निर्माण हुआ है। तो ये जो है वायुमंडल से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट थे। अगर ये क्लास आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आज की क्लास आपको कैसी लगी। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, thank you.